ये है स्नेक वाइन ऐसा माना जाता है चाइना में 771 BC के टाइम पर बनाया जाता था और आज के टाइम ये चाइना के साथ साथ ही South East Asia और बियत नाम में भी काफी ज़्यादा popular हो चुका है इसे बनानी के लिए जिंदा साप को पकड़ कर उसे 3-4 दिन तक भूखा रखा जाता है फिर उसे rice wine में या alcohol में डुबो कर रखा जाता है ऐसा माना जाता है rice wine में इथेनौल की वज़ा से साप के अंदर जो जहर होता है वो खतम हो जाता है और वो भी धीरे-धीरे मर जाता है फिर 3-4 महिने के बाद तयार हो जाती है snake wine इसके अलामा snake blood wine भी होता है जो इससे थ आउसे पीते हैं आपको यह जानकर कैसा लगा हमें comment section में जरूर बताना और चैनल को भी subscribe कर लेना ऐसे ही facts देखने के लिए